आ चुकी है Team India, क्योंकि आप देख पाएंगे कैसी जो गूंज है वो यहां पर सुनाई देने लगी है। जो प्लेयर्स हैं उनके आने का सिलसिला शुरू हो गया है और अब यहां पर केक कटिंग सेरेमनी होगी। देखिए rohit sharma आपको इन तस्वीरों में नजर आ जाएंगे। सबसे पहले कप्तान rohit sharma यहां पर पहुंच चुके हैं। केक कटिंग सेरेमनी यहां पर होगी और देखिए यहां पर केक काटकर सेलिब्रेट करते हुए आज के दिन को काफी लंबे समय से ये जो तमाम पूरा स्टाफ है वो इंतजार कर रहा था और उसके बाद अब केक काटकर यहां से रवाना होते हुए, क्योंकि बैक टू बैक जो टाइम है, जो शेड्यूल है बहुत ज्यादा टाइट है। pm modi से भी क्योंकि मुलाकात होनी है, फिर mumbai भी रवाना होना है और ऐसे में कप्तान rohit sharma आए, उन्होंने यहां पर केक काटा, इस दिन को, इस पल को सेलिब्रेट किया पूरी होटल स्टाफ के साथ और अब यहां से रवाना हो चुके हैं rohit sharma. तो rohit sharma ने यहां पर केक काटा और केक काटने के बाद वो रवाना हो चुके हैं। pm modi से मुलाकात का कार्यक्रम है। पीएम आवास के लिए पूरी Team India रवाना यहां से होगी। और देखिए जो फैंस है वो कितने ज्यादा उत्साहित यहां पर नजर आ रहे हैं। सुबह आपने तस्वीरें देखी जब भारत उनका स्पेशल विमान पहुंचा, वहां पहुंचने के बाद जैसे ही rohit sharma गेट से बाहर आते हैं, हाथों में जो ट्रॉफी लिए हुए थे, ट्रॉफी लिए हुए हाथ को जैसे ही वो ऊंचा करते हैं, जो गूंज आप स्टेडियम में सुनते हैं जीत पर, चौके छक्के पर, कुछ वैसी ही गूंज एयरपोर्ट पर हमने सुनी। एयरपोर्ट पर कितनी संख्या में जो फैंस थे वो पहुंचे हुए थे क्रिकेटर्स को देखने के लिए। कोई virat kohli की झलक देखना चाहता था, कोई rohit sharma की, कोई हार्दिक पांड्या की, कोई suryakumar yadav की। और इसके बाद सीधे होटल ये पूरा Team India का काफिला पहुंचा और अब यहां पर केक काटकर इस दिन को सेलिब्रेट करते हुए, और अब यहां से rohit sharma ने केक काटा और रवाना हो चुके हैं अब। और देखिए दो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं क्योंकि जो वाहन है वो अब तैयार हो चुका है, जो बस है वो अब तैयार हो चुकी है यहां से, क्योंकि सीधा अब रवाना होना है पीएम आवास के लिए। Team India रवाना होगी। प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की तस्वीरें बहुत ज्यादा दिलचस्प होने वाली हैं, क्योंकि pm modi हमेशा हौसला अफजाई करते हैं। जीत हो या हार हो, प्रधानमंत्री मोदी हमेशा हौसला अफजाई करते हैं। और आज तो मौका ही खास है, 17 साल का जब लंबा इंतजार खत्म हुआ है तो जाहिर सी बात है कि जो मुलाकात होगी प्रधानमंत्री मोदी की और क्रिकेटर्स की वो नजर आएंगे। और बीसीसीआई अध्यक्ष जय शाह को भी आप इन तस्वीरों में देख पाएंगे जो कि यहां पर मौजूद हैं।
राहुल द्रविड़ जो कोच, उनकी फैमिलीज, तमाम जो क्रिकेटर्स की वो यहां पर मौजूद हैं। और अब सीधा यहां से रवाना होते हुए पीएम आवास के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम आप देख पाएंगे। दिल्ली पुलिस के जवान यहां पर हैं, क्योंकि आज हर कोई देशवासी खुलकर उनका स्वागत कर रहा है, क्योंकि विश्व विजय की खुमारी कुछ है ही ऐसी, क्योंकि बहुत लंबा इंतजार इसके लिए करना पड़ा और ऐसे में जब आज वो मौका आया है तो कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं। देखिए दिल्ली पुलिस की जो वाहन है वो भी अब तैयार हो चुके हैं, क्योंकि अब ये पूरा जो काफिला है वो रवाना हो जाएगा यहाँ से पीएम आवास के लिए और pm modi से मुलाकात का इसके बाद कार्यक्रम है। प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात होगी। प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के बाद mumbai रवाना हो जाएंगे Team India के सभी खिलाड़ी। तो mumbai में इसके बाद भव्य रोड शो होगा, जहां पर तैयारियां चल रही हैं। हर एक व्यवस्था, हर एक सुरक्षा की तैयारी वहां पर हो रही है, सुरक्षा व्यवस्था वहां पर मुकम्मल कराई जा रही है। और अब ये यहां से रवाना होती हुई Team India की तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, एक्सक्लूसिव तस्वीर भारत 24 आपको दिखा रहा है। दिल्ली से mumbai रवाना होगी ये Team India, mumbai में T20 world cup trophy के साथ रोड शो का। देखिए तमाम जो खिलाड़ी हैं वो अब धीरे धीरे करके निकलने लगे हैं। सबसे पहले rohit sharma निकले जिन्होंने केक काटा, और उसके बाद तमाम जो खिलाड़ी हैं उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं वो अब यहां से निकलने लगे हैं बस में सवार होने के लिए। देखिए कोच राहुल द्रविड़ को आप देखेंगे यहां पर, जो कि केक काटते हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरें देखिए, जो आज खुशी का मौका है, इस मौके को सेलिब्रेट करते हुए राहुल द्रविड़ कोच, जिनको आप यहां पर देख पाएंगे, जो कि यहां से रवाना होते हुए धीरे धीरे करके अब जो तमाम जो खिलाड़ी हैं वो अब यहां से रवाना हो रहे हैं। सबसे पहले कप्तान rohit sharma को आपने देखा था, जो कि यहां पर केक काटते हुए नजर आए थे। तो ITC मौर्य में जश्न की ये तस्वीरें आप देख पाएंगे। यहां पर कुछ देर रेस्ट उन्होंने किया तमाम जो खिलाड़ियों ने, क्योंकि आज का पूरा दिन बहुत हेक्टिक और काफी ज्यादा दिलचस्प, काफी ज्यादा एक्साइटेड होने वाला है पूरा दिन। और ऐसे में अब यहां से वो रवाना होने की तैयारी में है पूरी Team India. होटल का पूरा स्टाफ यहां पर हौसला अफजाई करते हुए, उनका स्वागत करते हुए, शुभकामनाएं देते हुए, जो फैंस हैं वो भी देखिए कैसे सेल्फी लेते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं पीएम आवास के लिए, क्योंकि रवानगी अब यहां से हो रही है। धीरे धीरे करके जो खिलाड़ी यहां से निकल रहे हैं वो सीधे बस में जाकर बैठ रहे हैं और हर एक गूंज के साथ जो खिलाड़ी हैं वो आ रहे हैं। और अब तस्वीर आप देख पाएंगे जो फैंस हैं, क्योंकि वो भी वहां पर मौजूद है, उनके साथ सेल्फी लेने की कोशिश करते हुए। मोहम्मद सिराज की तस्वीर आप देख पाएंगे, जो कि यहां से निकल के अब बस की तरफ बढ़ते हुए, क्योंकि बस तैयार हो चुकी है प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के लिए, प्रधानमंत्री आवास के लिए रवानगी अब यहां से सीधा होने वाली है।
और एक एक करके जो फैंस हैं वो भी इंतजार कर रहे हैं कि उनके जो फेवरेट प्लेयर्स हैं, जो Team India के जितने भी खिलाड़ी हैं वो एक एक करके आ रहे हैं और हर एक झलक पाने के लिए बेताब यहाँ तमाम जो लोग हैं वो नजर आ रहे हैं। लगातार नजर हमारी इस पर बनी हुई।
तो देखिए ये तस्वीरें लगातार आप देख रहे हैं ITC मौर्य होटल में केक कटिंग की सेरेमनी और एक्सक्लूसिव तस्वीर भारत 24 पर आप लगातार देख रहे हैं। केक कटिंग सेरेमनी और Team India के कप्तान rohit sharma ने केक काटा है, virat kohli ने केक काटा अभी और टीम रोहित की वापसी और स्वागत कर रहे देशवासी। लगातार आप ये तस्वीरें देख रहे हो। देखिए बैक टू बैक तमाम जो क्रिकेटर्स हैं वो पहुंच रहे हैं होटल ITC मौर्य में वर्ल्ड कप T20 celebration और केक कटिंग करते हुए इस वक्त टीवी स्क्रीन पर हार्दिक पांड्या नजर आ रहे हैं। दिल्ली के होटल ITC मौर्य में जश्न का माहौल और देखिए हार्दिक पांड्या ने भी यहां पर केक कट किया है। तो बैक टू बैक तमाम जो खिलाड़ी हैं वो केक कटिंग सेरेमनी कर रहे हैं और उसके बाद अब आगे का कार्यक्रम पीएम नरेंद्र मोदी से मुलाकात का है। दो अलग अलग तस्वीर, पीएम आवास के लिए रवानगी भी हो चुकी है। देखिए Team India के जो तमाम प्लेयर्स है वो एक एक कर निकल रहे हैं। Cake cutting ceremony ITC Maurya hotel में इस वक्त जो कि आप लगातार देख रहे हैं। और ये तस्वीर देखिए अर्शदीप, suryakumar yadav नजर आ रहे हैं और पीएम आवास के लिए रवानगी भी अर्शदीप सिंह ने भी अभी देखिए केक जस्ट काटा और फिर अब वो आगे बढ़ते हुए अब पीएम आवास के लिए रवानगी हो रही है। तो बैक टू बैक देखिए जिस तरह से Team India स्वदेश लौटी है T20 world cup जीतने के बाद, लगातार किस तरह से जश्न मनाया जा रहा है, किस तरह से जो फैंस है वो एक्साइटेड नजर आ रहे हैं और जो तस्वीर आप खुद अपने इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर जश्न का माहौल है। दिल्ली के होटल ITC मौर्य में जश्न का माहौल है। ITC मौर्य होटल में Team India की जीत के मौके पर एक स्पेशल केक तैयार किया गया है जो कि आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो। देखिए वर्ल्ड कप लेकर निकलते हुए पीएम नरेंद्र मोदी से थोड़ी देर में मुलाकात होगी और फिर बातचीत करते हुए तमाम जो खिलाड़ी है वो नजर आएंगे। और देखिए ये केक Team India की जर्सी का रंग का है। इस केक की खास बात यह है कि इसे पूरी तरह से Team India की जीत को ध्यान में रखकर तैयार किया गया। तो T20 world cup विजेता Team India वतन लौट आई है और एक एक कर ये तस्वीर आप लगातार देख रहे हैं। दिल्ली के होटल ITC मौर्य में जश्न का माहौल।